टीवी शो ससुराल सिमरका से लोगों के दिलों में खास पहचान बनाने वाली आक्टरस दिपिका ककर ने कुछ महीने पहले ही टीवी आक्टर शोय विब्राहिम से निका किया था लेकिन इसलाम को बूलने के बाद ये दिपिका की पहली ईद होगी तो भाई अपनी शादी के बाद पहली ईद कैसे मना रही हैं दिपिका फैन्स ये जरूर जाना चाहेंगे तो चलिए आपकी इसी क्यूरसिटी को हम दूर कर देते हैं दिपिका ने अपनी पहली ईद पर सबसे पहले अपने हाथों में महंदी लगवाई है देखें तस्वीरें बता दें कि ये फोटो उनके हस्बंट शोयब ने शेयर की हैं और पिक के कैप्शन में उन्होंने लिखा है पहली ईद की पहली महंदी तस्वीर में दिपिका के खुशी भी देखते बनती है अब दिपिका की पहली ईद की पहली मेंदी की ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर च्छा गए हैं वैसे आपको बता दें कि ईद के खास दिन के लिए दिपिका पहले से ही काफी एकसाइटर थी यहां तक कि उन्होंने रोजे भी रखे थे ईद के दिपिका क्रीन कलर का शरारा सूट पहने नजर आएंगी जिसमें यकीनन वो बेहत खुबसूरत दिखेंगी और अगर बात करें दिपिका की शादी की तो शोईब के साथ दिपिका ने बेहत साथगी बरे अंदास में निका किया था फिर इसके बार उन्होंने न सिर्फ इसलाम को भूला बलकि अपना नाम भी बदल कर फैजा रख लिया वैसे तो दिपिका शोईब के साथ पहले भी कई बार ईद मना चुकी है लेकिन निसस शोईब बनकर ये पहली बार होगा जब दिपिका ईद मनाएंगी और इस लिहास से भी ये ईद उनके लिए बेहत खास है वैसे तो दिपिका अपने फैंस के लिए अपने रियल लाइफ से जुड़ी खूब सारी तस्वीरें और विडियोज शेयर करती रहती हैं अब देखते हैं कि ईद के खास पलो को दिपिका अपने फैंस के साथ कब तक शेयर करेंगी और वो ईद के दिन कैसी लगेंगी